चलिए फटाफट आप बता दीजिए जो बच्चे लाइव हैं, चाहे प्रगति है चाहे सब्बी हैं, आप दोनों न्यू स्टूडेंट हैं या ओल्ड स्टूडेंट हैं, क्योंकि आज जो नए बच्चे हैं उनके लिए सारा का सारा ये तैयार होने वाला है स्टैंड। जो नए स्टूडेंट हैं, वॉइस क्लियर है बताइए, क्लियर होना चाहिए। न्यू, ओके। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि आपका, देखिए आपका bcom, bcom सेमेस्टर थ्री, चाहे बच्चा ना प्रोग्राम का हो चाहे स्टूडेंट ऑनर्स का हो, तो सेमेस्टर थ्री के अंदर आपका एक कोर सब्जेक्ट है ये, जिस सब्जेक्ट का नाम है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। सर इस सब्जेक्ट को पढ़ के हमें किस चीज़ की नॉलेज मिलेगी, ये दोनों के लिए है। फाइनेंशियल का मतलब होता है पैसा और मैनेजमेंट का मतलब होता है उसको मैनेज करना। तो अगर हम पैसे की बात करें तो पैसे में क्या-क्या, कहां-कहां से पैसा बिजनेस में आ सकता है, तो सर लोन के थ्रू बिजनेस में पैसा आ सकता है, इक्विटी शेयर कैपिटल के थ्रू आ सकता है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के थ्रू आ सकता है, डिबेंचर के थ्रू आ सकता है। तो इन्हीं सभी के वहां से जो पैसे आते हैं उसको हाउ टू मैनेज और कौन सा हमें ऑप्शन बेस्ट है जो कि चूज करना होगा, ये पढ़ाया जाता है आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर। आप सभी ने शेयर इशू करने की जनरल एंट्री करा, लेकिन जो उससे फंड आया उस फंड को कैसे मैनेज किया जाएगा वो अब हम सीखने वाले हैं। तो अगर मैं बताऊं तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का अगर कोई स्टूडेंट इसके अंदर अपना करियर देखता है, इसी फील्ड में जाता है, तो ये मैनेजर लेवल की जॉब होता है, जो कि that is a CFO, chief financial officer की जॉब होती है इसके अंदर, जिसके अंदर आपको सबसे टॉप लेवल पे मेन डिसीजन लेना होता है फंड से रिलेटेड। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है सेमेस्टर थ्री में। बहुत सारे यूनिवर्सिटी के अंदर ये सब्जेक्ट सेमेस्टर थ्री के जगह बजाय सेमेस्टर फाइव में भी होता है। तो किसी भी सेमेस्टर में हो, अदर यूनिवर्सिटी में अगर कोई स्टूडेंट हो तो, तो रहेगा यही फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। तो सर इसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे पढ़ने वाले हैं, वो भी देख लेते हैं। तो अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर अगर हम बात करते हैं क्या-क्या और कैसे, तो ये कुछ मैंने इसको चैप्टर में डिवाइड किया है। टोटल ग्यारह चैप्टर हैं आपके इस फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। टोटल कितने चैप्टर हो गए? ग्यारह, जिसको मैंने काट पीट के मतलब के टॉपिक वाइज जो चैप्टर थे, मैं जो पढ़ाऊंगा मैं आपको 11 चैप्टर पढ़ाऊंगा। और सर 11 चैप्टर में कौन कौन सा चैप्टर है, कौन कौन सा मैं पहले पढ़ाऊंगा उसके अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले देखिए 11 चैप्टर में देख लीजिए, वर्किंग कैपिटल हो गया, ऑपरेटिंग साइकिल हो गया। हालांकि ये दो चैप्टर है लेकिन एक ही चैप्टर का पार्ट माना जाता है। ईओक्यू पढ़ेंगे, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बिल्कुल न्यू है। लीवरेजेस पढ़ेंगे, ईबीआईटी पढ़ेंगे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ेंगे, वैल्यू ऑफ फर्म पढ़ेंगे, डिविडेंड पॉलिसी पढ़ेंगे, कैपिटल बजटिंग पढ़ेंगे, टाइम वैल्यू ऑफ मनी पढ़ेंगे, रिसीवेबल कैश मैनेजमेंट पढ़ेंगे और कैश मैनेजमेंट पढ़ेंगे। अब रिसीवेबल मैनेजमेंट है, अब इसको अगर हम यूनिट के टर्म्स में बांट दें तो ये हमारे चैप्टर्स है। अब देखो आगे पीछे चैप्टर जैसे हमें सहूलियत लगेगा हम उसके हिसाब से करेंगे, हम यूनिट वाइज बिल्कुल भी नहीं चलेंगे कि पहले हम फर्स्ट यूनिट करें फिर सेकंड करें फिर थर्ड करें फोर्थ करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। हम अपने कन्वीनियंस के हिसाब से उसको फॉलो करने वाले हैं। सर इसके अंदर अगर मैं बात करूं सर तो यूनिट वाइज अब कैसे कौन सा यूनिट की बात करते हैं du सेमेस्टर थ्री में, तो मैं यूनिट भी आपको बता देता हूं। ये कुछ इस यूनिट में डिवाइडेड है ये, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। और कितने कितने मार्क्स का है वो भी मैं बता देता हूं यहाँ पे। देखो यूनिट नंबर वन जो है, यूनिट नंबर वन की बात करें फाइनेंशियल मैनेजमेंट ओवरव्यू, यहाँ पे एक चैप्टर बनता है time, practical chapter time value of money, TVM, time value of money. तो ये थ्योरी प्लस में एक chapter time value of money आपके एग्जाम में दस नंबर का बनता है। ये थ्योरी प्लस में एक चैप्टर दस नंबर का बनता है। कैपिटल बजटिंग, यहाँ पे दो चैप्टर है, पार्ट वन है और पार्ट टू किताब में दे रखा है, ये पच्चीस नंबर का। तो देखो अकेला चैप्टर, एक यूनिट दो यूनिट, ये जो है ये अकेला ही एक ही चैप्टर पच्चीस नंबर का बन गया आपका, ये मान के चलो। तीसरा cost of capital and financial decision, ये तीस नंबर का बनता है। इसके अंदर हमारे कितने चैप्टर आ जाते हैं, इसके अंदर हमारे लगभग लगभग चार चैप्टर आ जाते हैं। कॉस्ट ऑफ कैपिटल आ जाता है, लीवरेज आ जाता है, ईबीआईटी आ जाता है, वैल्यू ऑफ फर्म आ जाता है। डिविडेंड डिसीजन बहुत सिंपल सा चैप्टर है ये पंद्रह नंबर का। और लास्ट में वर्किंग कैपिटल, इसके अंदर टोटल चार से पांच चैप्टर आते हैं इस यूनिट के अंदर। Working capital, operating cycle, receivable management, EOQ और कैश मैनेजमेंट, ये सारे चैप्टर आते हैं। इसी को और जो du, कई बार बच्चा कहता है क्योंकि स्टूडेंट जब आते हैं पढ़ने के लिए तो वो sol का syllabus लेके आते हैं या कहीं का भी syllabus लेके आते हैं, तो du ने क्या करा हुआ है, du ने आपको ये इस तरीके से टॉपिक वाइज, क्योंकि du का हमेशा से रहा है कि वो ये नहीं बताएंगे कि हम ये चैप्टर पढ़ना है, वो बोलते हैं ये टॉपिक पढ़ना है। तो कई बार वो टॉपिक चैप्टर के अंदर बनाना पड़ता है और वो चैप्टर ही होता है। तो यूनिट नंबर टू में आप देख सकते हैं ओवर वैल्यू, यहाँ पे लिख रखा है आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी, यानी ये यहां से प्रैक्टिकल चैप्टर हो गया टीवीएम।
और यहाँ पे objective of the financial management, यहाँ से लेके यहाँ तक ये थियोरिटिकल चैप्टर हो गया। तो यानी सर यूनिट नंबर वन में du कहता है आपको दो टॉपिक करना है, एक इसके ओवरव्यू पढ़ना है और दूसरा आपको यहाँ पे टाइम वैल्यू ऑफ मनी को पढ़ना है। तो एक ये प्रैक्टिकल चैप्टर हो गया पूरा और ये थियोरिटिकल हो गया। और du कहता है भैया ये हम आपसे दस नंबर में पूछेंगे, ये आपसे दस नंबर में पूछेंगे। अगला कहता है यूनिट नंबर टू में आ जाओ, आपको पढ़ना कैपिटल बजटिंग है। इसके अंदर आपको क्या-क्या पढ़ाएंगे, कैश फ्लो एस्टिमेशन पढ़ाएंगे, डिफरेंट टेक्निक पढ़ाएंगे, कैपिटल बजटिंग के अंदर पे बैक पीरियड पढ़ाएंगे, आपका डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड पढ़ाएंगे, अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न पढ़ाएंगे, एआरआर, नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालना सिखाएंगे, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न निकालना सिखाएंगे, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो निकालना सिखाएंगे। इन सभी को देखा जाए तो मैंने एक चैप्टर हो गया ये, दैट इज चैप्टर का नाम है कैपिटल बजटिंग, और काफी लेंदी चैप्टर है और इसलिए ये आपका 25 नंबर का du ने बोला है इस तरीके से। तो ये सारे टॉपिक्स जो देख रहे हैं वो एक ही चैप्टर के अंदर कवर है जो कि आपको कराए जाएंगे। एनईपी सीबीएस बुक सेम, बिल्कुल सेम, कोई चेंजेस नहीं आएगा। हालांकि अभी एनईपी की बुक आने वाली है मार्केट में, नहीं आ गई है, सेम है, कोई चेंजेस नहीं है। अगर कोई बच्चा पुरानी बुक भी एफएम का भी मैं बताऊंगा कि कौन सी बुक लगेगी तो उसके हिसाब से चलिएगा। अब देखिए unit number three, cost of capital and financial decision. Sir cost of capital में एक अलग चैप्टर है, ये चैप्टर है पूरा पूरा प्रैक्टिकल है, ये भी प्रैक्टिकल है। कहा गया भैया एस्टिमेशन ऑफ कंपोनेंट्स पढ़ाएंगे आपको, method of calculation of cost of equity पढ़ाएंगे, कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग पढ़ाएंगे, कॉस्ट ऑफ डेट पढ़ाएंगे, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर पढ़ाएंगे, इसके बाद weighted average cost of capital and etcetera पढ़ाएंगे। तो ये हो गया एक चैप्टर। अगला कैपिटल स्ट्रक्चर पढ़ाएंगे आपको, ये हो गया दूसरा चैप्टर जिसके अंदर चैप्टर नंबर टू, तो यानी एक चैप्टर दो चैप्टर हो गया इसमें। इसके बाद दो चैप्टर इसी के अंदर और भी आएगा। हाँ, यहाँ पे आ गया लीवरेजेस पढ़ाएंगे जिसमें ऑपरेटिंग फाइनेंशियल कंबाइंड लीवरेजेस है, ईबीआईटी ईपीएस एनालिसिस पढ़ाएंगे आपको, capital structure, net income approach, net operating income. तो ये देखा जाए ना तो यहाँ पे आपको चार चैप्टर में इस यूनिट को, मतलब एक ये चैप्टर और यहाँ पे चार chapter, leverage, EBIT, value of firm, तीन में बटेगा ये, leverage, EBIT, value of firm, और ये तीन चैप्टर में बचेगा, तो टोटल चार है ना। ओहो, तो तीन चैप्टर ये, यानी जो कैपिटल स्ट्रक्चर है इसके अंदर आपको मैंने इस पूरे टॉपिक्स को, मैंने क्या किताब में भी आपको तीन चैप्टर में बांटा हुआ है और ये एक तो चार चैप्टर है। तो ये पूरा का पूरा यूनिट आपको तीस नंबर में पढ़ना है। कई बार sol के बुक बच्चे देखते हैं, उसके अंदर मिलता है नहीं मिलता तो उससे मैटर नहीं करता, आपको जो du का प्रॉपर दे रखा है मैं उसकी बात कर रहा हूं।
डिविडेंड डिसीजन, इसके अंदर दो चैप्टर हैं, एक थ्योरी का पार्ट है और एक प्रैक्टिकल पार्ट है। कितने नंबर का आएगा सर? पंद्रह आप बीस नंबर का है ये। अगर डिविडेंड डिसीजन की बात करें तो सॉरी पंद्रह नंबर का और बीस का वो है हमारा अगला। तो इसके अंदर क्या पढ़ेंगे सर? इसके अंदर एमएम अप्रोच पढ़ेंगे, वॉल्टर मॉडल पढ़ेंगे, गॉर्डन मॉडल पढ़ेंगे, डिटर्मिनेशन ऑफ डिविडेंड पॉलिसी पढ़ेंगे। तो ये तो हो गया हमारा theory, determination of dividend policy, और बाकी सारे हो गए प्रैक्टिकल। तो दो चैप्टर हो गए यहाँ पे। सर वर्किंग कैपिटल में बड़े सारे चैप्टर है। एक तो वर्किंग कैपिटल अलग चैप्टर हो गया जिसके अंदर ऑपरेटिंग कैश साइकिल हो गया, ये एक अलग चैप्टर हो गया, ये एक अलग चैप्टर में पढ़ाया जाएगा। Risk and recent trade off, ये एक अलग चैप्टर में, एस्टिमेशन, रिसीवेबल मैनेजमेंट, ये एक अलग चैप्टर में पढ़ाया जाएगा। तो टोटल चार से पांच चैप्टर में इसको डिवाइड किया हुआ है। तो ये पूरा का पूरा आपका क्या है सर, ये पूरा का पूरा आपका जो जितने भी आपने देखे ये सारी चीजें, वो सारी चीजें इन चैप्टर्स में मैंने कन्वर्ट कर दिया कि भैया ऐसे ऐसे चैप्टर पढ़ेंगे। पहला चैप्टर जो हम स्टार्ट करने वाले हैं दैट इज हम यूनिट नंबर थ्री से उठाएंगे, और ये बिल्कुल बेसिक चैप्टर है जो कि हम चैप्टर नंबर थ्री से अपने सब्जेक्ट्स को स्टार्ट करना चाहते हैं। चैप्टर नंबर थ्री से अपने सब्जेक्ट को क्या करेंगे, स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है सर, बुक्स कौन सी लेनी है? बुक्स की बात करें तो बुक्स की अगर मैं बात करूं तो बुक्स आपको जो लेना है दैट इज आपको बुक की बात कर लेते हैं। तो बुक है आपका आरपी रस्तोगी, आरपी रस्तोगी, आरपी रस्तोगी, और इसके साथ टेन ईयर अभी मार्केट में नहीं आया, ये फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक आएगा, तो टेन ईयर। ये दोनों चीजें आपको लेके चलनी है। आपको क्या मिलने वाला है, मैं क्या पढ़ाने वाला हूं, आपको टोटल मिलने वाला है लाइव क्लास, आप तो लाइव क्लास में हो ही, प्लस आपके डाउट सेशन। और पिछली बार फेस करना पड़ा था थोड़ा सा मुझे इशू, क्या फेस करना पड़ा था थोड़ा सा इशू कि भाई साहब हमें टेन ईयर के क्वेश्चंस के बच्चों नहीं हुए, तो इस बार मैंने पहले से ही आपका पूरा टेन ईयर रिकॉर्ड कर दिया है। मजे की बात, तो ये पूरा का पूरा टेन ईयर का आपको सॉल्यूशन मिलने वाला है वीडियो फॉर्मेट में। डाउट भी है, लाइव क्लास भी है, इसके साथ आपको पीडीएफ नोट्स भी हैं, लेकिन बुक का कोई पीडीएफ नहीं मिलेगा, टेन ईयर का कोई पीडीएफ आपको नहीं मिलने वाला। मैं पहले आप सभी बच्चों को क्लियर कर दूं। डाउट के लिए पहले से नंबर गिवन है आपको, कंटेंट से रिलेटेड पहले से नंबर गिवन है आपको, सारे नंबर आपके कोर्स फोल्डर्स के अंदर पहले से डाल दिए गए हैं। तो ये था हमारा ओवरऑल एक syllabus का डिस्कशन। अगली क्लास से जो हम स्टार्ट करने वाले हैं दैट इज आपका लीवरेज चैप्टर स्टार्ट करेंगे, जो फर्स्ट चैप्टर है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ेंगे। यहां तक किसी स्टूडेंट को डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगली क्लास से बिल्कुल सही से हम स्टार्ट करने वाले हैं। ये पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा, आप आराम से अपना syllabus नोट कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपके syllabus में है ये सब्जेक्ट।
तो आप मुझे बताइए किसी बच्चे को अपने syllabus में कोई डाउट है क्या? तो होपफुली आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई भी होगी। अगर डाउट हो तो कमेंट।